आज ही डाउटनिट आप डाउनलोड करें डाउटनिट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ इस क्वेशन हम से पूचा गया है कि ओईल ड्रॉप में टैश होना होट वाटर, तो इस क्वेशन के लिए हम सर्फेस टेंशन के फिनोमेला को ध्यान रखते है हम जानते हैं, जो सर्फेस टेंशन होती है ओईल की, तीक है सर्फेस टेंशन जो ओईल की होती है सर्फेस टेंशन ओफ ओईल तीक है, ओईल की जो सर्फेस टेंशन होती है वो कोल्ड वाटर के कर्रेस्पॉंड में क्या होती है वो कोल्ड वाटर के कर्रेस्पॉंड में लेस होती है सर्फेस टेंशन ओफ ओईल होती है वो less than होती है cold water, ठीक है, Suffice Tension of oil is less than the surface tension of cold water, तो क्या होता है, चुकि oil की suffice tension cold water से less होती है, तो क्या होता है, कि जो हमारा oil होता है, वो spread हो रहता है over cold water, ठीक है, Hence oil spread over cold water होता है, Hence oil spreads over cold water, Surface tension of oil is less than cold water Hence, oil spreads over cold water यह हो जाते है महार पास अभी बात किए गईी, hot water की तो hot water is case में जा रहता है जो surface tension होती है hon water के लिए हमारी जो surface tension होती है oil की, वो ध्यादा होती है surface tension of oil is greater than hot water surface tension of oil is greater than hot water चुकि surface tension of oil greater than होती है that of hot water इसलिए जो उसका shape होता है वो drop में ही रह जाता है ठीक है तो oil drop में remain a drop इसका अंसर था may remain a drop जो surface tension होती है hot water surface tension होती है ठीक है oil drop की वो hot water से जाधा होती है इसलिए वो oil drop ही बना रहता है ठीक है remain a drop रहता है लेकिन surface tension cold water की surface tension of oil cold water से कम होती है इसलिए उस पर oil spread कर दाता था तो यह हमारे याप पर अनुष्वर है, ठीक है? Thank you.